वंदे Purushottam. तपोवन के एक छात्र को कुत्ता पालने का बड़ा शौक है। वह जब ठाकुर के निकट आया है तो उसके साथ उसका कुत्ता भी चला आया है। श्री श्री ठाकुर, क्या यह तुम्हारा कुत्ता है? छात्र, जी हाँ, एक तरह से मेरा ही है। मेरे पीछे पीछे घूमता है। जब तक मैं स्वयं इसे खाने नहीं देता, तब तक खाता नहीं। जब से इसने मुझे देखा है, तभी से यह कुत्ता मेरे पीछे लग गया है। मेरे घर पर एक अच्छा कुत्ता है, वह मुझे बहुत प्यार करता है। श्री श्री ठाकुर, तुम प्यार करते हो ना, इसलिए वह भी तुमसे प्यार करता है। कुत्ता पालना अच्छा ही है। मुझे भी पहले कुत्ता पालने का झोंक था। कुत्ता का पालन करने में मनुष्य स्वयं भी उससे बहुत कुछ शिक्षा पा सकता है। बड़ों को मानने की बुद्धि जितनी हम में रहती है, उतना दूसरा भी हमें मानता है। यहाँ तक कि छोटे जीव जंतु भी नहीं चूकते। इन सब जीव जंतुओं को पोसने के समय यह अच्छी तरह ध्यान रखना चाहिए कि किस समय इनका कैसा मिजाज रहता है, कब और कैसी इच्छा और आवश्यकता होती है इत्यादि। ये तो बातें नहीं कर सकते, आँख, मुंह और चेहरा देखकर समझ जाना चाहिए। कुत्ते बिल्ली के चरित्र को इस तरह जान सको तो मनुष्य के चरित्र को भी जानने में देर नहीं होगी। यदि कुत्ता ही पोसना चाहते हो तो ऐसा कुत्ता पोसो जिसका जात और वंश खूब अच्छा हो। जो कुत्ता अच्छा जात या वंश का होता है वह कभी विश्वासघातक नहीं होता, वह किसी के लोभ में नहीं पड़ता, बल्कि जो उसे लोभ दिखाता है उसी पर टूट पड़ता है। ऐसे अनेक कुत्ते हैं जिन्हें एक टुकड़ा मांस का लोभ दिखाकर चोर आसानी से चोरी कर सकता है, किंतु पेडिग्रीड डॉग अर्थात जो अच्छे जात के कुत्ते होते हैं उनके लिए वह कभी संभव नहीं होता। वे अपना प्राण दे सकते हैं पर नमक हरामी नहीं कर सकते हैं, अपने प्रभु का कभी नुकसान होने नहीं दे सकते। ऐसे कुत्तों में भक्ति प्रेम का एक अकृत्रिम रूप देखा जाता है। जिस तरह वे आज्ञाकारी होते हैं उसी तरह पराक्रमी भी, जिस तरह संयत होते हैं उसी तरह तेज भी। छात्र ने कहा, घर का कुत्ता छोड़कर जब मैं यहाँ आया तो उसके बिना मेरा मन बड़ा उदास रहता था, किंतु इस कुत्ता को पाकर मेरा मन उतना खराब नहीं रहता है। पर सोचता हूँ कि जब परीक्षा देकर यहाँ से जाऊँगा तो उस समय इसका मन खराब हो जाएगा, कौन इसे खिलाएगा और यत्न करेगा। श्री श्री ठाकुर, जाने के पहले अपने जैसा किसी व्यक्ति को ठीक कर लोगे जिससे वह इसकी देखभाल कर सके। वैसे व्यक्ति पर ही दायित्व सौंपोगे जो तुम्हारी तरह कुत्ता को प्यार कर सकता है, और तुम अपनी उपस्थिति में उस व्यक्ति के साथ उसका स्नेह पैदा कर दोगे, तभी वह कुत्ता उसमें तुमको देख पाएगा, तुम्हें भी छोड़ने में उतना कष्ट नहीं होगा। वह छात्र श्री श्री ठाकुर को प्रणाम कर चला गया।
THAKUR ji की एक वाणी है, ठाकुरेर कुकुर तुमी निष्ठा सिकल गोले पड़ा, डाकले काछे आसुन तड़ाऊ दूर खड़ा। यानी तुम ठाकुर के कुत्ता हो, तुम्हारे गले में निष्ठा का सीकड़ पड़ा हुआ है। यदि वो तुमको बुलाते हैं तो उनके पास आओ, और यदि तुमको भगाते हैं तो भागना नहीं, दूर जाकर के खड़े हो जाना। पेज संख्या बावन, तिरपन, चौवन, आलोचना प्रसंग तृतीय भाग से। जय गुरु।